नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत करते हैं ClickToday के आज के इस वीडियो में। जो भी स्टूडेंट टीडीसी पार्ट वन 2021 से 24 सेशन के हैं, जिनका कल से जो है परीक्षा शुरू होने वाला है, 18 अक्टूबर से जिन भी छात्र एवं छात्राओं का परीक्षा शुरू होगा, उनको जो है अपने answer sheet का सबसे पहले पन्ना जो मिलेगा वो मिलेगा OMR Sheet, जिसे कि बहुत ध्यानपूर्वक भरना होता है, क्योंकि अगर इसमें थोड़ी सी भी आप अगर गलती करते हैं तो आपका रिजल्ट पेंडिंग में जाने का चांसेस बढ़ जाता है। और साथ ही साथ जो जितने भी कॉलम्स है उसे आप सही तरीके से पहले तो भरेंगे, शांत दिमाग से जो है आपको ये सारा चीज़ फिल करना रहेगा। तकरीबन 15 से 20 मिनट और 25 मिनट तक छात्रों के निकल जाते हैं OMR Sheet भरने के लिए, लेकिन 15 मिनट मैक्सिमम काफ़ी है एक OMR Sheet का जो है पूरा पेज भरने के लिए। तो आपको क्या-क्या भरना रहेगा इसमें जो हम आपको बता देंगे, और सेम यही चीज़ आपको जो है कल कॉपी के ऊपर भरनी रहेगी। सबसे पहले तो भाग वन में आप देख रहे हैं, यहाँ पे सबसे पहले आपको अपना नाम लिखना रहेगा। आपको इंग्लिश या हिंदी में आप जिसमें भी कंफर्टेबल है, या फिर आप जिस भी लैंग्वेज में अपना आंसर लिखने वाले हैं, तो आप यहाँ पे अगर इंग्लिश में लैंग्वेज में लिखने वाले आंसर तो यहाँ पे नाम में अपना इंग्लिश में नाम लिखिएगा और पूरा कैपिटल लेटर में ही अपना नाम लिखिएगा। हिंदी में लिखेंगे तो हिंदी में अपना नाम लिखिएगा। इसके बाद जो है आपका यहाँ पे क्रमांक संख्या रहेगा, ये जो है कॉपी का संख्या यहाँ पे दिया जाता है, ठीक है, ये कॉपी नंबर है। अगर आप चाहेंगे तो कॉपी नंबर भी नोट कर सकते हैं, वैसे ज़रूरत उतना आप पड़ता नहीं है। उसके बाद जो है यहाँ पे लिखा हुआ है अनुक्रमांक, यानी कि आपको अपना रोल नंबर यहाँ पे जो है लिखना रहेगा। इस वाले बॉक्स में आपको अपना रोल नंबर लिखना रहेगा, अनुक्रमांक, ठीक है। उसके बाद जो पेपर कोड आपको लिखना रहेगा, यहाँ पे पेपर कोड जो है Question paper के ऊपर जो है आपको दिखाई देगा, टेन इलेवन ऐसे करके कुछ लिखा रहेगा। रोमन नंबर में जो है आपको हमेशा पेपर कोड मिलता है, तो यहाँ पे आप जो है अपना पेपर कोड लिख लेंगे। इसके बाद जो है परीक्षा केंद्र कोड यहाँ पे लिखने के लिए दिया गया है। परीक्षा केंद्र कोड जो है आपको टीचर क्लासरूम में बताएंगे, एग्जामिनेशन रूम में बताएंगे। अगर बताते हैं तो ठीक है, अगर नहीं बताते हैं तो कोई बात नहीं है। यहाँ पे फिर बहुत सारे टीचर बोलते हैं कि जिस कॉलेज का सेंटर में पड़ा है आपका, यानी कि जहाँ पे भी सेंटर पड़ा है जिस भी कॉलेज में, उसका नाम लिख दीजिए, ठीक है। अगर कोड बताया जाता है तो वेल एंड गुड, नहीं बताया जाता कोई बात नहीं है। उसके बाद सीधे नीचे आएंगे, परीक्षा की तिथि, यानी जिस तारीख को आपका परीक्षा हो रहा है उस परीक्षा की जो है तिथि यहाँ पे लिख देंगे, ठीक है। उसके बाद जो है प्रश्न पत्र विषय, यानी कि आपका किस विषय का परीक्षा है, किस सब्जेक्ट का परीक्षा है, ये आपको यहाँ लिखना रहेगा। कौन से पेपर का, अगर कोई ऑनर्स पेपर मान लीजिए हिस्ट्री ऑनर्स है तो यहाँ पे लिखेंगे हिस्ट्री और ऑनर्स और पार्ट वन पेपर वन, ठीक है, हिस्ट्री ऑनर्स पेपर वन आपको करके लिख देना रहेगा। फिर वैसे ही हिस्ट्री ऑनर्स पेपर टू का परीक्षा होगा, आप यहाँ पे लिख देंगे history honours paper two. Commerce के अगर आप स्टूडेंट होंगे तो पहला पेपर अगर आपका अकाउंटेंसी होगा तो यहाँ पे लिखेंगे फाइनेंशियल अकाउंटिंग पेपर वन, और अगर ऑडिटिंग होगा तो ऑडिटिंग ऑनर्स पेपर टू लिख देंगे। उसके बाद लिखा हुआ है कक्षा निरीक्षक के हस्ताक्षर, तो जो इन्विजिलेटर होंगे, जो टीचर होंगे, वो यहाँ पे जो है अपना सिग्नेचर करेंगे, यहाँ पे आपको कुछ भी नहीं करना होता है। इसके बाद जो है फिर यहाँ पे कक्षा का जो है लिखने का ऑप्शन दिया गया है। यहाँ नीचे में आप देख रहे हैं कक्षा, तो कक्षा जो आपको मिलेगा यहाँ पे आप लिखिएगा, आप अगर आपका बी कॉम होगा तो बी कॉम लिखिएगा, बी ए होगा तो आप बी ए लिखिएगा, या फिर b sc होगा तो आप b.sc लिखिएगा। यहाँ पे भाग और सेमेस्टर पूछा जा रहा है, तो आपका पार्ट वन है तो आप यहाँ पे जो है पार्ट वन लिख दीजिएगा। तो कुछ इस प्रकार का जो है आपका पहला खंड रहेगा, यानी भाग एक जो है आपका कुछ इस प्रकार का रहेगा। फिर जो है यहाँ पे आप भाग दो देखेंगे, ये जो देख रहे हैं भाग दो, भाग दो में आपको कुछ नहीं करना है। यहाँ पे लिखा है फॉर ऑफिस यूज़ ओनली, तो आपको इसमें कुछ भी नहीं भरना है भाग दो में। फिर आपको सीधे चले आना है भाग तीन में। ये पहला जो भाग है उसे सही तरीके से भर लीजिएगा। उसके बाद जो है आपको भाग दो में कुछ नहीं करना, भाग तीन में आप जो डायरेक्टली आ जाइएगा। भाग तीन जो है आप यहाँ पर देखिएगा, इसमें जो है बताया गया है कि परीक्षक द्वारा भरा जाए भाग तीन, और यहाँ पे आपको परीक्षार्थी द्वारा भरा जाए लिखा गया है। तो ये परीक्षार्थी द्वारा भरना है, क्या भरना है, तो आपको यहाँ पे अपना कक्षा भरना है। आपका बीए है तो बीए लिखेंगे, बीकॉम है तो बीकॉम लिखेंगे, और b.sc है तो b.sc, ऑनर्स है तो ऑनर्स अपना यहाँ पे बगल में ब्रैकेट में लिखेंगे, ठीक है। और इसके बाद जो है आपका फिर नीचे जो है भाग पूछा जा रहा है, यानी कि आपका कौन सा जो है ये पार्ट है, आप यहाँ पे लिखेंगे पार्ट वन आ, आपका। उसके बाद जो है नीचे पूछा जा रहा है परीक्षा की तिथि, तो आप परीक्षा की तिथि लिखेंगे। फिर वर्ष और सेमेस्टर पूछा जा रहा है, तो इसमें ना वन लिखेंगे सबसे पहले वर्ष और सेमेस्टर में या सेशन में। यहाँ पे आपका पार्ट वन का परीक्षा है, तो आप जो ये वन वाले पे जो है घेरा लगाएँगे और यहाँ पे बॉक्स में वन लिखेंगे। फिर पेपर कोड, पेपर कोड आपको जो है Question paper के ऊपर मिल जाएगा, ये नंबर्स में होता है। यहाँ पे जो है पेपर कोड जब बॉक्स में आप भर देंगे पेन से, उसके बाद जो है नीचे गोला लगाना रहेगा। अगर पेपर कोड है टू तो फिर जो है आपको यहाँ टू लिख करके यहाँ टू पे जो है आपको घेरा लगा देना रहेगा। फिर अगर आपका पेपर कोड अगला थ्री तो यहाँ पे थ्री लिख के फिर यहाँ थ्री पे जो है घेरा लगा देना रहेगा। वैसे ही करके आपको सारा जो है फिल करते हुए मैं सही सही जो है घेरा आपको लगा देना रहेगा। इसके बाद नीचे आपको कुछ नहीं करना रहेगा। फिर जो है आप भाग जैसे ही चार में आएँगे, यहाँ पे परीक्षार्थी का जो है अनुक्रमांक पूछा जा रहा है। आपको अपना यहाँ पे जो है अनुक्रमांक डालना रहेगा, यानी अपना रोल नंबर डालना रहेगा। रोल नंबर डालने के बाद जो है आपको नीचे में जो है पूरा आपको फिल करना रहेगा। OMR का जो बॉक्स है, ये बॉक्स आपको जो पूरा भरना रहेगा पेन से, आपको घेरा लगाना रहेगा। मान लीजिए आपका रोल नंबर है फोर या नाइन, तो आपको जो यहाँ पे ऊपर में नाइन लिख करके यहाँ पे नाइन में जो है घेरा करना रहेगा। तो पूरा आप अपना रोल नंबर ऊपर पहले बॉक्स में लिख लेंगे, उसके बाद जो है घेरा करेंगे। यहाँ पे गलती करने की कम गुंजाइश रखिएगा, गलती बहुत सारे छात्रों से हो जाती है, आप गलती ना करें, ठीक है। यहाँ पे परीक्षार्थी का जो है यहाँ पे श्रेणी पूछा जा रहा है, यहाँ पे रेगुलर होगा या फिर जो है प्रमोटेड होगा या एक्स स्टूडेंट होगा, ऐसा लिखा होगा इंग्लिश में। तो यहाँ पर रेगुलर अगर आप स्टूडेंट तो रेगुलर लिखेंगे, प्रमोटेड वाले होंगे तो अपना प्रमोटेड में टिक लगा देंगे। और ना समझ में आए तो वहाँ टीचर से पूछ लेंगे। उसके बाद कॉलेज कोड जो है आपको पूछा जाता है, तो यहाँ पे आप नीचे देखिएगा, यहाँ पे कॉलेज कोड जो है आपसे पूछा जा रहा है। तो कॉलेज कोड जो है आपको वहाँ पे बताया जाएगा सेंटर पे आपका क्या कॉलेज का कोड है। ये कोड आप यहाँ डाल लेंगे पहले बॉक्सेस में, तीनों बॉक्स को भर लेंगे और उसके बाद जो नीचे कलर कर देंगे। फिर पेपर कोड आपको क्वेश्चन पेपर के ऊपर रहेगा, पेपर कोड बॉक्स में डालते हुए नीचे इसको जो है कलर कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे जो है नीचे आपका नाम पूछा जा रहा है, परीक्षार्थी का नाम, या आपका जो नाम रहेगा वो डालेंगे और परीक्षा की तिथि डालेंगे। हालांकि अब जो है यहाँ पे टीचर का जो है नाम, गार्जियन का नाम जो है पूछा जाता है, यानी कि आपके पापा मम्मी का नाम यहाँ पे भरने के लिए बोला जाएगा, तो आप यहाँ पे भर लीजिएगा सही तरीके से। परीक्षा की तिथि आप भर लेंगे और यहाँ पे फिर नीचे जो है टीचर सिग्नेचर करते हैं। ये सारी चीज़ें जो आपको बहुत सावधानी पूर्वक करनी है, इसमें कुछ भी गलतियाँ आप नहीं करेंगे। थोड़ी सी भी गलती होती है तो गुंजाइश बढ़ जाती है पेंडिंग में जो है रिज़ल्ट जाने की। तो यहाँ पे आप जो है अपना कैपिटल में नाम लिख लेंगे, हिंदी में अगर आप लिखेंगे तो हिंदी में लिख लेंगे। और यहीं पे जो आपके माता पिता का नाम पूछा जाता है वो भी जो आपको भरना रहता है। और अगर कहीं रजिस्ट्रेशन नंबर का कुछ कॉलम दिया रहेगा तो वो आप जो है भर लीजिएगा, बाकी आपको कुछ भी यहाँ पे नहीं करना है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। आशा करते हैं आपको ये जो वीडियो समझ में आई होगी। अगर समझ में आई तो वीडियो को लाइक कर लीजिए। और एक बार हम आपको फिर से बता देना चाहते हैं, इसकी जो है गुंजाइश कम रखिए, मतलब गलती की गुंजाइश कम रखिए। ये जो है भाग वन है, भाग वन में आपको अपना नाम रख लिखना रहेगा। यहाँ अनुक्रमांक में आपको आपका रोल नंबर, फिर यहाँ जो है पेपर कोड जो क्वेश्चन पेपर पे मिलेगा, परीक्षा केंद्र कोड बताया जाएगा, अगर नहीं बताया जाए तो खाली छोड़ सकते हैं। उसके बाद जो है परीक्षा की जो है तिथि आपको लिखनी रहेगी, प्रश्न पत्र लिखना, प्रश्न पत्र या विषय सब्जेक्ट का नाम लिखना रहेगा। और इसके बाद जो है आपको यहाँ पे बी कॉम पार्ट वन, यहाँ पे यहाँ पे जो आप पार्ट वन लिखेंगे, यहाँ पे जो B com B S C B A जो भी आपका रहेगा वो लिखेंगे। आपको जो भाग दो में कुछ नहीं करना है। भाग तीन में आपको जो आना है, यहाँ पे कक्षा में कौन सा कक्षा है आपका, तो B com part one, B com part two, ये चीज़ें भरनी होती है। तो आपका बी कॉम होगा या बी एस सी होगा या बी ए होगा, तो आप यहाँ पे B A part one, B S C part one या फिर बी कॉम पार्ट वन, आपका जो भी होगा वो लिख लेंगे। भाग यहाँ पे फिर वही है, भाग पूछा जा रहा है तो आप यहाँ पे अपना ऑनर्स पेपर का नाम लिख लिखेंगे, ठीक है। और परीक्षा की जो तिथि है यहाँ पे डाल देंगे और यहाँ पे पार्ट वन लिख करके वन लिख के वन पे घेरा लगाएंगे, पेपर कोड डालेंगे और नीचे जो घेरा लगाते चले जाएंगे। तो ये जो है कुछ महत्वपूर्ण जानकारी है। यहाँ पे आपको अपना जो है अनुक्रमांक रोल नंबर लिखना रहेगा। तो ये सारी चीज़ गड़बड़ नहीं करेंगे। एक बार यहाँ पे जो है टीचर से पूछ लीजिएगा जहाँ कहीं भी ना समझ में आए तो। वाइटनर मत लगाइएगा, वाइटनर लगाने पे जो है कॉपी बहुत बार टीचर लोग चेक नहीं करते हैं, उसे पेंडिंग में डाल देते हैं, ठीक है। इसलिए वाइटनर लगाने की कम से कम कोशिश करिएगा और वहाँ मना किया जाएगा आपको वाइटनर लगाने के लिए। तो ऐसा ही आपका OMR sheet रहेगा।
आप लोग देख लीजिए, समझ लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इसकी प्रैक्टिस करके जाइए, जिससे कि आपको कल कम समय लगे और आपके आने वाले जितने भी परीक्षाएँ हैं उसमें आपको जो है समय बचे, क्योंकि इसी में छात्रों का समय ज़्यादा लगता है। इस वीडियो में बस इतना ही, तब तक के लिए हम चलते हैं, धन्यवाद।